बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं लखनों से बड़ी खबर जहां सीम योगी आज समिक्षा बैठक करेंगे सुबह दस बजे लोग फ़बर में बैठक होगी जहां प्रदेश की मौजुदा हालाथ पर टीम 11 के अधीकारियों के साथ सीम चर्चा करने वाले हैं और साथी रोजगार मोहिया कराने की जो कारें यूचना है उसके भी चांदकार यहां पर सीम योगी आदर जिनाते हैं तो बैठक फ़े कैबिनेट मंत्रियों की तरब से दियस सुझाव पर भी बादचीफ की जाए और हरेंद्र चौदर भी मारें साथ हमारे रेजिडेंट ए जाएंगे और शायद इन्हीं मसलों को लेकर यहां पर सीम योगी आदर जिनात आज टीम 11 के अधिकारों के साथ बादचीफ करने वाले हैं लेकिन इसके साथ ही और क्या तमाम मसले यहां पर रहने वाले हैं बिल्कुल वितू जब कल प्रथान मंतरी मोधी रास कडाम में सम्मोधन किया था तो एक बात साथ हो गई थी कि लॉगडाउन 4.0 की सुरुआत होने माले है अक्षारे माई से इसकी सुरुआत होगी हालांके कब तक यह चलेगा यह इसकी ऐलान जो है बात में किया जाएगा लेकिन नए रूप में होगा और नए तरी से नई तरीके से इसको लॉगडाउन 4.0 को लागू किया जाएगा है यह बात प्रथान मंतरी मोधी की तरफ से कही गई और यह मुक्यमंतरी सबी प्रदेस में मुक्यमंतरी के साथ जो एक ने पहले वीडियो कॉंसिंसिंग के जर सब्सक्राइब करेंगे तो सबसे बड़ा एहम मुद्दा लॉक्टाउन 4.0 को लेके होगा कि इस दौरान कौन-कौन सी जो छूट है रियायते हैं जो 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 ग्रीन जोन के अलावा औरेंज जोन और रेड जोन में ती जा सकती इस बात को लेके चाहोगे हाला कि यह जो सब्सक्राइब को देखते हुए फैसला किया है तो उसलिए बहुत एहम कहा जाएगा कि इस राच्य सरकारों की तरफ से तैयारी की जा रही है और दिखे अगर यूपी की और बात करें तो प्रवासी तरह में जो अब तक चुके नौ लाग तक रिवन प्रवासी तरह में द संख्या से ज्यादा जो है रिकवर होने वालों की संख्या होगी तो तक्रिवन पचास फीचिति के आजपार जो रिकवरी रेट हो गया है वो अपने आपने बहुत उत्साहज राहत देने वाली खाबार है तो स्वाथ सिवां को और बहतर करने को लेगे भी स्वीशा बैट के दोरां चर्टा की जाएगी चुरे धन्यवाद आपका हराइंद्र जी हमार सा जोड़ने के लिए